Hello friends, good morning. Sabki Pathshala YouTube channel में आप सबों का स्वागत है। और जैसा कि आप सबों को पता है कि Class9th के मैथ का जो फर्स्ट चैप्टर है संख्या पद्धति, इसको हम लोग पढ़ रहे हैं। और इस चैप्टर को पढ़ते हुए आज हम लोग का दूसरा लेक्चर है। पहले लेक्चर में जो चीज़ हम लोग पढ़े थे पहले उसका रिवाइज कर लेते हैं। पहले लेक्चर में हम लोग पढ़े थे कि अंक जो है वो कुल दस होता है, जीरो से शुरू है और नौ तक, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ। अंक के बाद हम लोग संख्या के बारे में पढ़े थे कि अंकों के मेल से संख्या बनती है। और जैसे एक और दो अंक है, इस दोनों को मिलाने से बारह एक संख्या बन गया। ठीक उसी तरह से पच्चीस एक संख्या है, चार आठ सौ बयालीस एक संख्या है, नौ हज़ार पचासी ये भी एक संख्या है। तो अंकों को आपस में जोड़ देने से संख्या का निर्माण हो जाएगा। अब इसके बाद हम लोग जो पढ़े थे वो प्राकृतिक संख्या के बारे में पढ़े थे, जिसको इंग्लिश में नेचुरल नंबर के नाम से जाना जाता है। गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहा जाता है, जैसे एक, पंद्रह, अट्ठाईस, इसी तरह से आगे और भी बहुत सारा संख्या होगा जिसको हम लोग गिनती में इस्तेमाल करते हैं। अब प्राकृतिक संख्या के बारे में कुछ पॉइंट्स है कि प्राकृतिक संख्या को कैपिटल एन से डिनोट किया जाता है और सबसे छोटी जो प्राकृतिक संख्या वो एक है। सभी प्राकृतिक संख्या जिसको हम लोग गिनती में प्रयोग करते हैं। और इसके बाद पूर्ण संख्या के बारे में हम लोग पढ़े थे कि अंग्रेजी में जिसे होल नंबर के नाम से जाना जाता है। शून्य सहित गिनती की सभी संख्या यानी प्राकृतिक संख्या को कुल मिलाकर के पूर्ण संख्या कहा जाएगा, जैसे जीरो, एक, दो, तीन। और पूर्ण संख्या के बारे में कुछ मुख्य बिंदु पर चर्चा किए थे कि पूर्ण संख्या को डब्ल्यू से सूचित किया जाएगा और सबसे छोटी जो पूर्ण संख्या है वो जीरो है। और जीरो एक ऐसी पूर्ण संख्या है जो प्राकृतिक संख्या नहीं है, इसको छोड़ करके, शून्य को छोड़ करके बाकी सभी पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या है। इसके बाद प्राकृतिक संख्या और पूर्ण संख्या के बारे में कुछ बिंदुओं पर चर्चा किए थे, आइए उसे भी देख लेते हैं कि पूर्ण संख्याओं का जो समूह है, पूर्ण संख्याओं का समूह प्राकृतिक संख्याओं के समूह से बड़ी होती है।
और सभी जो प्राकृतिक संख्या है वो सभी प्राकृतिक संख्या एक पूर्ण संख्या है और सभी जो पूर्ण संख्या है वो सभी पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या नहीं है, क्योंकि पूर्ण संख्या के समूह में शून्य एक ऐसा संख्या आ जाता है जो पूर्ण संख्या तो है लेकिन प्राकृतिक संख्या नहीं है। इसको डायग्राम के जरिए भी आप देख सकते हैं कि ये आप देखिए, ये हमने थैला बनाया है जिसके अंदर नेचुरल नंबर यानी प्राकृतिक संख्या को हमने रखा है कि प्राकृतिक संख्या के बॉक्स में वो सभी संख्या है जो पूर्ण संख्या के बॉक्स में है, ठीक, लेकिन पूर्ण संख्या के बॉक्स में शून्य एक ऐसा संख्या है जो प्राकृतिक संख्या के बॉक्स में नहीं है। आइए यहाँ से आगे हम लोग आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं कि पूर्ण संख्या संख्या के बाद, पूर्ण संख्या के बाद हम लोग पूर्णांक पर चर्चा करते हैं। पूर्णांक को अंग्रेजी में इंटीजर्स के नाम से जाना जाता है। जितना भी पूर्ण संख्या है, कुल पूर्ण संख्या और उसके साथ ऋणात्मक पूर्णांक, इस दोनों को सम्मिलित रूप से पूर्णांक कहा जाता है। जैसे जीरो ये एक पूर्णांक है, पच्चीस ये एक पूर्णांक है, उसी तरह से माइनस पच्चीस भी एक क्या है, पूर्णांक है। अब संख्या रेखा को हम लोग देखते हैं। ये जो संख्या रेखा है, नंबर लाइन जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, इस संख्या रेखा में जीरो जो है ये पूर्णांक है और जीरो के जो आपका बाईं ओर है इसको हम लोग ऋणात्मक पूर्णांक कहेंगे और जो दाईं ओर है इसको धनात्मक पूर्णांक कहेंगे। इस तरह से पूर्णांक दो तरह का हो गया, ऋणात्मक पूर्णांक और धनात्मक पूर्णांक। पूर्णांक को जेड या आई से सूचित करते हैं। जेड ये जर्मन शब्द है, जेहलिन उससे आया है। और जो संख्या रेखा में आप देख रहे हैं तो इस संख्या रेखा पर शून्य से शून्य से अगर आप बाईं ओर चले जाएंगे तो बाईं ओर जैसे बढ़ेंगे वैसे संख्याओं का जो मान है वो घटता जाएगा। यानी संख्या रेखा पर शून्य से बाईं की ओर संख्या जो है वो घटते क्रम में लिखा गया है और वहीं दाहिने ओर संख्याओं को बढ़ते क्रम में लिखा गया है। यानी माइनस एक और माइनस दो, माइनस तीन, ये जो संख्या है माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, ये घटते क्रम में है, वहाँ पर एक, दो, तीन ये बढ़ते क्रम में है। इसके बाद आइए शून्य सभी ऋणात्मक पूर्णांक से, जितना भी ऋणात्मक पूर्णांक है सबसे बड़ी है, लेकिन धनात्मक पूर्णांक से ये छोटी है। और पूर्णांक का जो संग्रह है इसमें पूर्ण संख्याओं का संग्रह और प्राकृतिक संख्याओं के संग्रह से बड़ी है। यानी पूर्णांक संख्याओं का जो संग्रह है, जितना संख्या पूर्णांक संख्या के अंतर्गत आएगा वो सब मिला करके पूर्ण संख्याओं का जो समूह है या प्राकृतिक संख्याओं का जो समूह है, इन दोनों के समूह से बड़ी समूह है। अब यहाँ देख लीजिए आप, इसको हम इस तरह समझाएं यहाँ पर कि जो पूर्णांक है वो प्राकृतिक और पूर्ण और प्राकृतिक दोनों से दोनों का समूह बड़ा है। अब आइए, जितना भी पूर्ण संख्या है या जितना भी प्राकृतिक संख्या है वो सब एक पूर्णांक संख्या है, लेकिन सभी पूर्णांक संख्या ना ही पूर्ण संख्या है और ना ही प्राकृतिक संख्या है। तो इससे पता चला कि जितना भी प्राकृतिक संख्या है वो एक पूर्ण संख्या है और जितना भी पूर्ण संख्या है वो भी एक पूर्णांक संख्या है, लेकिन सभी पूर्णांक संख्या एक प्राकृतिक संख्या नहीं है और सभी पूर्णांक संख्या एक पूर्ण संख्या नहीं है। इसको आप डायग्राम में भी देख सकते हैं। आइए इसके बाद हम लोग परिमेय संख्या पर चर्चा करते हैं। और परिमेय संख्या को इंग्लिश में रेशनल नंबर के नाम से जाना जाता है। जिस संख्या को P बटे Q के रूप में लिखा जा सकता है, P बटे Q के रूप में लिखा जा सकता है, वह संख्या परिमेय संख्या कहलाएगा। लेकिन इसमें कंडीशन है कि P तथा Q ये दोनों पूर्णांक होना चाहिए और Q zero नहीं होना चाहिए। आप एग्जाम्पल देख लें, पाँच, पाँच को हम लोग क्या कर सकते हैं, बटे के रूप में लिख सकते हैं। तो ये एक परिमेय संख्या है माइनस आठ, इसको भी बटे के रूप में लिख सकते हैं, तो ये भी एक परिमेय संख्या है। पाँच, दो बटे पाँच, ये भी परिमेय संख्या है, माइनस सात बटे आठ, ये भी एक परिमेय संख्या है। और इसके बाद हम लोग अगले लेक्चर में परिमेय संख्या के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। धन्यवाद।